यहां पर मैं लाया हूँ डबल वर्ब यह दो वर्ब वाले संटेंस को जैसे साप सरक्ते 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 सरग्या मैंने देखा है कि इंग्लिस के बहुत सारे टीचर ऐसे हैं जो इसका यूज वाइल में बनाते हैं वाइल में भी इसका यूज होता है ऐसा नहीं कि नहीं होता है लेकिन जो जो सही तरीका है वह होता है बाई एंड बाई का मैं आग को while की भी एक नहीं दो दो वीडियो बना के बताऊंगा कि while का यूज कहां पर सही तरीके से करते तो चलिए मैं आज का sentence आपको बताता हूँ जैसा है साप सरकते सरकते सरक गया तो हम सबसे पहले by and by से start करते है मैं यहाँ पे by and by की meaning लिखा है धीर धीरे यह इसकी meaning नहीं फिर्स यह उस वर्म को दर्साता है जो continuously धीरे धीरे होता है तो मैं शुरू करता हूँ पहला sentence साप सरकते सरकते सरक गया तो यहाँ पर हम पहले by and by लिख लेंगे इसका मतलब साप धीरे धीरे सरक रहा है तो यह कारी को दर्साता है उसके बाद साप सरक गया the snake creeped creeped मिल सरकना तो हम यहाँ पे वर्म की second form यूज करेंगे क्योंकि यहाँ है past independence meaning यहाँ पे है friends creep दूसरा है लोटा लुड़कते लुड़कते लुड़क गया लोटा की meaning friends मैंने लिखा है spherical pot तो by and by the spherical pot लुड़कना की meaning होती है roll तो past है तो हो जाएगा rolled तीसरा है भैस बैठते बैठते बैठ गई by and by the buffalo fat amount फिर यहाँ था हमारा आज का वीडियो और ऐसे ही नए वीडियो और नए structure पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरू प्रिप्रेश्ट कीप वाचिंग एंड थांक यू फ्रेंड